आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Redmi या फिर MI के फ़ोन में लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन कंटेंट को हाइड कैसे कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके फ़ोन में लॉक स्क्रीन पर अगर कोई नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर आपको जो मैसेज में कंटेंट होता है, जो आपका मैसेज होता है वो शो हो जाता है, तो आप उसे बंद कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर लॉक स्क्रीन कंटेंट को हाइड करने के लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर नीचे की तरफ नोटिफिकेशंस एंड कंट्रोल सेंटर। अगर आपको नहीं मिलता है तो ऊपर आप सर्च कर सकते हैं नोटिफिकेशन, उसके बाद ये वाला ऑप्शन आपको शो हो जाएगा, तो इस पर क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आएगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा lock screen, floating notifications, badges. तो आपको लॉक स्क्रीन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिलेगा फॉर्मेट। फॉर्मेट पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर show notifications and content select होगा, यानी कि आपका नोटिफिकेशन और कंटेंट दोनों शो होंगे। तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा show notifications but hide content, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपका lock screen notification content hide हो जाएगा। तो इस तरह से आप ये सेटिंग्स करके Redmi या फिर MI के फ़ोन में लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन कंटेंट को हाइड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।